Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे सेंट्रल Israel में एक हाइपरसोनिक मिसाइल जाके हिट किया है, जिसके वजह से Israel में पूरा हलचल मच गया है, क्योंकि Israel का जो ड्रोन सिस्टम था, आयरन ड्रोन सिस्टम जो था, जो कि इतना फेमस है, वो भी इसको प्रोटेक्ट नहीं कर पाया। ऑन the other side अगर देखा जाए, यूएस का भी जितना ड्रोन सिस्टम था वो भी Israel को प्रोटेक्ट नहीं कर पाया इस मिसाइल से। तो ये मिसाइल जो भेजा गया था ये यमन से भेजा गया था Houthis के द्वारा, और अगर देखा जाए ये राउंड अबाउट 2200 किलोमीटर दूर से भेजा गया, और इस बीच में कोई भी डिफेंस सिस्टम, चाहे वो यूएस का हो या फिर Israel का हो, इसको इंटरसेप्ट नहीं कर पाया और ये हाइपरसोनिक मिसाइल जाके गिरा सेंट्रल Israel पे। दुनिया भर में कोई भी कंट्री ये उम्मीद भी नहीं कर सकता था सिर्फ Houthis के अलावा, और प्रेजेंटली Israel के साथ भी ये हो गया। ये इंसिडेंट होने के बाद बहुत सारा क्वेश्चन अराइज कर रहा है। पहला क्वेश्चन, जब ये हाइपरसोनिक मिसाइल जाके Israel पे गिरा तो at that point of time जो डिफेंस सिस्टम था, जो एंटी ड्रोन सिस्टम हम लोग को सुनने को मिलता है Israel के पास है, यूएस के पास है, वो सब क्या कर रहा था, वो सब क्यों काम नहीं किया, वो सब क्यों Israel को प्रोटेक्ट नहीं कर पाया। दूसरा क्वेश्चन कि Houthis ने क्यों Israel पे अटैक किया। थर्ड क्वेश्चन कि Houthis के पास ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल ये कहाँ से आया। फोर्थ क्वेश्चन, Houthis के पास क्या ये एक, एक ही हाइपरसोनिक मिसाइल आया था या उनके पास और भी हाइपरसोनिक मिसाइल है जो आगे जाके वो लोग यूज कर सकते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन, ऐसा कौन कौन सा कंट्री है जो लोग अपने तरफ से हाइपरसोनिक जो मिसाइल्स है ये अपने तरफ से मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन, चांसेस क्या है कि Houthis के पास ये जो मिसाइल है ये कौन कौन सा कंट्री इनको दे सकता है, कौन कौन सा कंट्री का चांसेस है कि वो लोग Houthis को सपोर्ट कर सकता है। तो चलिए एक एक करके सारा जो क्वेश्चन है इनका आंसर ढूंढने का कोशिश करते हैं। तो पहला क्वेश्चन था कि ये जब हाइपरसोनिक मिसाइल जब Israel पे गिरा at that point of time US का जो डिफेंस सिस्टम है, ऑन the other side अगर देखा जाए Israel के पास खुद का डिफेंस सिस्टम है, मगर ये लोग क्यों अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं कर पाए। जैसे मैंने कहा आपको कि ये जो Houthis है ये अपने तरफ से यमन से ये मिसाइल लॉन्च किया था। आज के डेट में अगर हम लोग देखें कि यमन और Israel के बीच में जो डिफरेंस है ये राउंड अबाउट आपका 2200 किलोमीटर के आसपास है, मतलब 2000 से भी ज़्यादा किलोमीटर दूर से ये मिसाइल ने Houthis ने अपने तरफ से लॉन्च किया था। यमन का एक पार्ट में Houthis जो है ये काफ़ी एक्टिव है और वो लोग एक पार्ट को अपने तरफ से कब्जा करके बैठे हैं और वहीं से वो लोग अपना जो ऑपरेशन है वो करते हैं। और ये जो मिसाइल है ये वहीं से लॉन्च किया गया था, क्योंकि यमन में Houthis के तरफ से एक वीडियो भी लॉन्च किया गया जिसमें वो लोग ये जो मिसाइल का स्पेसिफिकेशन है, जो भी डिटेल्स है, सब कुछ वो लोग अपने तरफ से इसमें दिखाया गया है। तो ये जो यमन से Israel तक जो रास्ता है इसमें पूरा रेड सी आ जाता है और इसी रेड सी में आज के डेट में अगर हम लोग देखें यूएस के जो नेवी शिप है वो हमेशा ट्रैवल कर रहे हैं, क्योंकि उन लोगों को पता है कि कहीं से भी भाई Israel के ऊपर अटैक हो सकता है। और ये सारा जो नेवी शिप है इनमें ऑलरेडी पहले से डिफेंस सिस्टम इंस्टॉल है। वो लोग वहाँ इसलिए घूम रहे हैं कि वो लोग Israel को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर पाए। अगर कोई भी Israel के ऊपर कोई मिसाइल भेजता है at that point of time US का जो शिप है वो लोग अपने तरफ से उसको इंटरप्ट करेगा।
आज के डेट में रेड सी में यूएस के यूएसएस मर्फी, यूएसएस पीटरसन और एफएस पॉल जो वारशिप है, ये तीनों ही वहाँ ट्रैवल कर रहे हैं और वो लोगों का काम ही है कि Israel को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। मगर इन लोगों के ऊपर से ही ये मिसाइल ट्रैवल किया और ये सारे शिप का जो डिफेंस सिस्टम है वो लोग इस मिसाइल को रोक नहीं सका। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग Israel के पास जाए तो Israel के पास different type of defence system है, जैसे कि iron drone system, David sling, arrow, sea drone system. ये सारा जो ड्रोन सिस्टम है ये एग्जैक्टली जो मिसाइल आता है, कभी लॉन्ग रेंज में आता है, कभी दूर से आता है, तो सबको प्रोटेक्ट करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट ये ड्रोन सिस्टम जो है लगाया गया है, ये डिफेंस सिस्टम। मगर ये डिफेंस सिस्टम भी Israel को प्रोटेक्ट नहीं कर पाया इसी हाइपरसोनिक मिसाइल से। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि Houthis ने Israel पे क्यों अटैक किया। अगर हम इसी साल के 24 जुलाई 2024 को देखें तो at that point of time Israel ने Houthis के ऊपर अटैक किया था यमन में। यमन में हुदायत पोर्ट जो कि अल हुदायत में, जो कि Houthis अभी कंट्रोल करते हैं, उनके ऊपर इजरायली डिफेंस फोर्स मतलब आईडीएफ ने अटैक किया और उसी अटैक में उसी पोर्ट का जो पावर प्लांट था, साथ ही साथ जो फ्यूल स्टोरेज था, साथ ही साथ जो पोर्ट के क्रेन्स थे, सब डिस्ट्रॉय किया गया था। मगर इसके पीछे भी एक रीज़न था। रीज़न था उससे एक दिन पहले ही तल अवीव में ये जो Houthis है वो अपने तरफ से एग्जैक्टली ड्रोन अटैक किया था और उसी का जवाब दे रहा था Israel. तो इसके वजह से जब Israel ने अटैक किया at that point of time Houthi लोगों का कहना था कि हम लोग इसको बदला लेंगे और हो सकता है कि उन लोगों को थोड़ा टाइम लगा, उन लोग अपनी तरफ से प्लानिंग किया, या उस टाइम में हो सकता है कि उन लोगों के पास हाइपरसोनिक जो मिसाइल था वो कम्प्लीटली रेडी नहीं था, या फिर उन लोगों को शिफ्ट करना था कहीं से एक दूसरा लोकेशन में, कुछ भी हो सकता है। तो प्रेजेंटली देखा गया कि Houthis ने बहुत टाइम लिया मगर अपने तरफ से अभी जाके Israel को इसका जवाब दिया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि हूती को कहाँ से ये हाइपरसोनिक मिसाइल मिला। इसका कोई एग्जैक्ट जो इन्फॉर्मेशन है ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग थोड़ा सा पास्ट में जाए, हम लोग देख सकते हैं कि 2015 में रशियन गवर्नमेंट का जो मीडिया आउटलेट है उनके तरफ से एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था, जिस टाइम में वो लोग बोले थे कि at that point of time Houthi को जो ये हाइपरसोनिक मिसाइल है वो ऑलरेडी उन लोगों के पास अवेलेबल है। अब ये मिसाइल कहाँ से उन लोगों के पास आया उस बारे में कुछ बोला नहीं गया था और उसके बाद ये जो बात था ये एग्जैक्टली हर कोई भूल गया। और कुछ महीने पहले Israel के तरफ से एक रिपोर्ट पब्लिश हुआ था जिसमें कहा गया था कि रसिया बहुत गुस्सा है क्योंकि यूएस जो है वो Israel को इतना सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है, इतना हथियार प्रोवाइड कर रहा है। हो सकता है कि रशिया आगे जाके जो Israel के दुश्मन है उन लोगों को सपोर्ट प्रोवाइड करे, मगर कोई भी कंफर्म्ड इंफॉर्मेशन कोई भी गवर्नमेंट की तरफ से पब्लिश नहीं हुआ जिससे ये पता चले कि Houthis को कहाँ से ये हाइपरसोनिक मिसाइल मिला था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि Houthis के पास कितना हाइपरसोनिक मिसाइल है। प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें कि Houthis के पास जो टेक्नोलॉजी है या फिर उन लोगों का जो साइंटिस्ट है वो लोग रातों रात इतना तरक्की नहीं कर लिए कि अपने तरफ से ये जो मैन्युफैक्चरिंग है ये कर पाए। तो इसकी वजह से हम लोग पकड़ ही सकते हैं कि Houthis जो है वो अपने तरफ से ये जो मिसाइल है वो किसी और से लिया है।
अब कोई भी कंट्री अगर Houthis को ये मिसाइल सप्लाई किया है तो ऑब्वियसली वो लोग बहुत ही ज़्यादा चार्ज किया है। On the other side Houthis जब भी कोई और कंट्री से ये मिसाइल खरीदा है वो लोग एक नहीं खरीदेंगे, वो लोग इससे ज़्यादा ही खरीदेंगे अपनों के डिफेंस के लिए, क्योंकि उन लोगों को पता है कि अगर हम लोग ये मिसाइल किसी के अगेंस्ट में यूज़ करेंगे at that point of time वो हम लोग को छोड़ने वाला नहीं है, हम लोग के ऊपर वो अटैक करेगा और हम लोग को प्रोटेक्शन के लिए और भी मिसाइल्स चाहिए होगा। तो ऑब्वियसली Houthis के पास एक हाइपरसोनिक मिसाइल है, ये अजम्पशन करना गलत होगा। हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि उन लोगों के पास और भी हाइपरसोनिक मिसाइल है, मगर कितना है एग्जैक्ट नंबर ये Houthis को ही पता है और पता है उनको जो Houthis को ये मिसाइल सप्लाई किया है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि कौन कौन सा कंट्री है दुनिया में जो ये हाइपरसोनिक मिसाइल मैन्युफैक्चर करते हैं। आज के डेट में अगर देखा जाए गिने चुने ही कंट्रीज है जो लोग ये हाइपरसोनिक मिसाइल अपने तरफ से मैन्युफैक्चर करते हैं, जिसमें यूएसए, रशिया है, इंडिया है, चाइना है, फ्रांस है और जापान है। तो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जापान से ये हूती लोगों को ये हाइपरसोनिक मिसाइल नहीं मिला है। ऑन the other side आज के डेट में Israel, US, India, France, Japan के साथ एक बहुत ही अच्छा रिलेशन शेयर करता है, उन लोगों के साथ ट्रेड भी होता है और देखा जाए तो ये सारे कंट्रीज के साथ Israel बहुत फ्रेंडली है। तो बचा दो कंट्री, एक है रशिया, दूसरा है चाइना। तो अब आते हैं चांसेस पे कि कौन सा वो कंट्रीज है जो लोग Houthis को ये हाइपरसोनिक मिसाइल दे सकते हैं, क्योंकि हम लोग को पता है कि ये हाइपरसोनिक मिसाइल Houthis ने अपने तरफ से डेवलपमेंट नहीं किया है। ऑन the other side कौन कौन सा कंट्री है जिन लोगों का चांसेस है कि वो लोग देख सकते हैं। जैसे मैंने आपको सारे कंट्रीज का नाम लिया जो लोग के पास आज के डेट में हाइपरसोनिक मिसाइल्स है या फिर वो लोग अपने तरफ से मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। ऑन the other side अगर देखा जाए तो दो कंट्रीज में बचा था, एक था रशिया और दूसरा था चाइना। तो ये दोनों कंट्री का चांसेस बहुत हाई है कि ये लोग अपने तरफ से ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल है ये हूती को सप्लाई किया है, क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा कि Israel के तरफ से बहुत पहले एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था जिसमें कहा गया है कि रशिया बहुत गुस्सा है और हो सकता है कि रशिया जो Israel के दुश्मन है उन लोगों को डिफरेंट टाइम में different type of weapon supply करे, एज यूएस जो है वो Israel को बैकअप कर रहा था। आज के डेट में यूएस और रशिया का रिलेशन जो है ये हम लोग को कम्प्लीटली पता है। On the other side US बहुत पहले जब से ये वॉर स्टार्ट हुआ उससे पहले से ही Israel को बैकअप कर रहे हैं, तो उनके जो दुश्मन है हो सकता है कि वो लोग थोड़ा सा कमज़ोर पड़ जाए और रशिया का चांसेस बहुत हाई है कि वो लोग अपने तरफ से ये Houthis को ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल है ये सप्लाई किया है। इसके अलावा भी एक कंट्री है जो है चाइना। अगर हम लोग थोड़ा सा पास्ट में जाके देखें तो ये Houthis जो रेबल्स है ये हमेशा रेड सी में कुछ ना कुछ करता ही रहता है, किसी ना किसी कंट्री का शिप को ये लोग पकड़ लेते हैं, फिर उसमें जाके पूरा कब्जा कर लेते हैं, फिर जो मारपीट होता है तो बहुत कुछ होता है। जो शिप इंडिया ट्रैवल कर रहा था उन लोगों के साथ भी ये सब हम लोग को देखने को मिला पास्ट में। मगर अगर आप नोटिस किए हैं तो आपको पता रहेगा कि कभी भी जो चाइना बाउंड शिप है या फिर जिस शिप में चाइना का कुछ एक्सपोर्ट हो रहा है at that point of time कोई भी ऐसा शिप के अगेंस्ट में ऐसा कुछ नहीं किया गया है। एज पर द रिकॉर्ड कभी ये हम लोग को सुनने को नहीं मिला कि ये Houthis जो है ये चाइना बाउंड कोई शिप में या फिर चाइना का जिससे एक्सपोर्ट हो रहा है वैसा कोई शिप में ये लोग अटैक किया है। तो इसके पीछे एग्जैक्टली रीजन क्या है? आज के डेट में अगर देखा जाए यूएस के सबसे बड़े जो दुश्मन है वो है रशिया और दूसरा जो दुश्मन है वो है चाइना। तो ऑब्वियसली चाइना चाहेगा कि अगर यूएस के जो दोस्त हैं उन लोगों का कुछ खराब होता है at that point of time China को खुशी मिलेगा। On the other side Chinese जो इकोनॉमी है वो कम्प्लीटली डिपेंड करता है एक्सपोर्ट के ऊपर, और ये एक्सपोर्ट चाइनीज़ इकोनॉमी को बहुत ही महंगा पड़ता है। अगर एक्सपोर्ट बंद हो जाएगा at that point of time Chinese economy survive नहीं कर पाएगा। ऐसे ही आज के डेट में चाइना में डिफरेंट टाइप ऑफ प्रॉब्लम चल रहा है। तो इसके लिए चाइनीज़ गवर्नमेंट को जो चाहिए कि भाई Houthis के साथ ज़्यादा पंगा ना ले, उन लोगों के साथ एक अच्छा रिलेशन मेंटेन करे। अगर हम लोग पास्ट में देखें तो Houthis के साथ चाइना का ऐसा कोई प्रॉब्लम हम लोग को देखने को मिल नहीं मिलता, क्योंकि वहाँ से चाइना का जो शिप है वहाँ ट्रैवल करता है रेड सी में। तो चाइना को अपने इकोनॉमी के लिए ज़रूरत है एक्सपोर्ट, और ये एक्सपोर्ट अगर करना है तो वो लोग किसी के साथ जो उस वे में रहता है, जैसे कि ये Houthis, उन लोगों के साथ कभी झगड़ा नहीं करेगा, ऑन द अदर साइड उन लोगों के साथ एक अच्छा रिलेशन मेंटेन करेगा। तो चांसेस बहुत हाई है कि चाइना ने भी Houthis को ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल है ये सप्लाई किया है, मगर चाइनीज़ गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा कुछ नहीं बोला गया, रशियन गवर्नमेंट की तरफ से भी ऐसा कुछ नहीं बोला गया। ऑन द अदर साइड आज के डेट में अगर देखा जाए ये दोनों कंट्री के ऊपर शक हो सकता है, ऐसा नहीं है कोई इन्फॉर्मेशन आ गया है। मगर अभी जो मैटर है वो है Israel के। हम लोग को पता है कि Israel के ऊपर अगर कोई भी अटैक करते है Israel उसको छोड़ता नहीं। इतना दिन बाद Israel के धरती में अगर कोई मिसाइल जाके गिरा है तो ऑब्वियसली Israel इसका जवाब देगा। तो आने वाले जो 48 आवर्स है उनके अंदर ही हो सकता है Israel रिएक्ट कर दे, क्योंकि हम लोग अगर Israel का रिएक्शन टाइम देखें तो ये बहुत जल्दी होता है। तो एक्सपेक्टेड है आगे जाके यमन के साथ Israel का जो वार है ये एक नेक्स्ट लेवल पे जाएगा और यूएस इसमें Israel को सपोर्ट करेगा, और आगे जाके ये जो Houthis जो है इन लोगों के लिए जो प्रॉब्लम है ये थोड़ा सा बढ़ने वाला है। मगर एक क्वेश्चन अभी भी रह जाता है कि अगर Israel फिर से यमन पे अटैक करता है at that point of time Houthis लोग क्या अपने तरफ से फिर से ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल है वो Israel के ऊपर छोड़ेगा? अगर छोड़ता है तो Israel कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करेगा? तो ये जो डाउट है हम लोग को इसके लिए वेट करना पड़ेगा, क्योंकि फ्यूचर में जाके ये क्लियर हो सकता है। ऑन द अदर साइड अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul, A T A N U space P A U L को जाकर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Different type of interesting topic में डिफरेंट वीडियोस आपको हर रोज़ मिलेगा। और जब भी आप सब्सक्राइब कर रहे हैं मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिए, क्योंकि वीडियो जो है डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा चैनल में जाइए और जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है आपको क्या देखना पसंद है उन तक पहुंचता है, और हम लोग जैसे जो क्रिएटर है हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।